हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंकिता आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वागत करती हूँ आपका Magnet Brains Hindi पर, जहाँ आपको मिलता है high quality education with so many top courses. CBSE, UP, MP, Bihar, Delhi, Rajasthan board, class six से लेकर क्लास ट्वेल्थ के सभी स्टूडेंट्स के लिए ये सभी कोर्सेज अवेलेबल हैं और वो भी एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी स्टूडेंट्स, इनमें से किसी भी कोर्स के लिए आपको कुछ भी पे करने की ज़रूरत है ही नहीं। इसके अलावा अगर आपको ई बुक्स या ई नोट्स चाहिए तो उनके लिए लिंक्स आपको दिए गए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ई नोट्स अवेलेबल हैं ऑर्गेनाइज्ड फॉर्मेट के अंदर और वो भी प्रैक्टिस सेट्स के साथ, जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हो सकते हैं। तो अगर आपको इनसे जुड़ी हुई और भी डिटेल्स चाहिए तो लिंक्स जो आपको दिए गए हैं इनसे रिलेटेड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उन्हें क्लिक कीजिए ताकि सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके। इस इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बाद अब हम बढ़ते हैं हमारे आज के टॉपिक पे, जो कि है आपका चैप्टर lost spring के एमसीक्यूज यानी multiple choice questions. तो चलिए स्टूडेंट्स, जल्दी से हम ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते ही हैं कि हम जो एमसीक्यूज़ करते हैं वो सेट ऑफ फाइव में करते हैं, यानी five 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 five, right. और आपको हर एक सेट के हो जाने के बाद अपने मार्क्स बताने होते हैं कि after this set of five आपने अभी तक टोटल कितने मार्क्स या कितने क्वेश्चंस का आंसर सही दिया है। तो मेरे साथ साथ कमेंट सेक्शन में कमेंट करते चलिए। हर एक एमसीक्यू क्वेश्चन जो मैंने आपको एक्सप्लेनेशन करवा दिया है, समरी अच्छे से पढ़ा दी है, डिटेल में आपको पूरा एक चैप्टर जो है समझाया था। इसके अलावा एनसीईआरटी सॉल्यूशंस भी हम अच्छे से कर चुके हैं, तो आपको अभी तक ये चैप्टर अच्छे से आ गया होगा। एमसीक्यूज़ जो हैं वो करने का हमारा मेन पर्पस क्या रहता है, ताकि आपको जो छोटी-छोटी डिटेल्स भी अगर है, कई बार सिमिलर सी डिटेल्स हैं उनमें हम कंफ्यूज हो जाते हैं, तो हमें बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए दिमाग में। वो सब हमारा क्लैरिटी आ जाती है हमें एमसीक्यूज़ के, एमसीक्यूज़ के कारण। इसके अलावा एमसीक्यूज़ से हमें हेल्प मिलती है हमारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन, जो लेंदी क्वेश्चंस हैं या short answer type, long answer type questions हैं, उन्हें फ्रेम करने में भी हेल्प मिलती है, क्योंकि इनसे हमको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, राइट। तो ध्यान रखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन को आंसर करते हुए चलिए प्रॉपरली। और बढ़ते हैं हम हमारे फर्स्ट सेट ऑफ फाइव की तरफ। हमारा पहला क्वेश्चन है, this story is an excerpt from which book of the author. यानी जो ऑथर हैं, सबसे पहले तो ऑथर का नाम क्या है, अनीस जंग, राइट। और इनकी कौन सी बुक में से ये एक्सर्प्ट लिया गया है। एक्सर्प्ट का मतलब मैंने आपको कई बार समझाया है, इसका मतलब होता है एक छोटा अंश, राइट, कि पूरी बुक में से एक अंश लिया गया है और वो अंश को आपको चैप्टर की तरह पढ़ाया गया है, राइट स्टूडेंट्स। तो क्या नाम है उस बुक का? ऑप्शंस देखिए। ए ऑप्शन है lost spring stories of stolen childhood, ये है पहला ऑप्शन। दूसरा है अनवेलिंग इंडिया, तीसरा ब्रेकिंग द साइलेंस और D the song of India. अब बताइए इन चारों में से कौन सा ऑप्शन है वो है करेक्ट ऑप्शन, राइट।
मैंने आपको जब अनीस जंग के बारे में बता रही थी उसी इंट्रोडक्शन में ही, अबाउट द ऑथर में ही मैंने आपको बताया था कि ये कहाँ से लिया गया और ये भी बताया था कि ये एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है और एग्जाम्स में भी आ सकता है। आई एम श्योर आपको ज़रूर से ज़रूर याद होगा। और जो सही आंसर है स्टूडेंट्स वो है ऑप्शन हम ए, यानी lost spring stories of stolen childhood. ये बिल्कुल सही आंसर है। और देखा जाए तो इसको ढूँढने में, पहचानने में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन नहीं भी हुआ होगा क्योंकि ये चैप्टर का टाइटल भी lost spring ही है, तो आपको <laughs> कंफ्यूज होने की ज़रा सी भी ज़रूरत नहीं है। कई बार क्या लगता है कि बहुत ज़्यादा इजी जब हमें कोई चीज़ लगने लगती है ना तो भी हमारे दिमाग में डाउट आ जाता है कि सेम सेम थोड़ी होगा, राइट? लेकिन यहाँ सेम सेम ही है। तो आई होप आपने भी ऑप्शन ए ही सेलेक्ट किया होगा स्टूडेंट्स। आई होप कोई दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट नहीं किया है। इन केस कर लिया है अगर, तो अब तो डाउट क्लियर है ना, अब तो पता चल गया कि कौन से बुक में से ये एक्सर्प्ट या ये अंश लिया गया है। ये जो बुक है ये भी अनीस ने ही लिखी है, अनीस जंग ने ही लिखी हुई है, राइट? आगे बढ़ते हैं। What does the author analyse in the story, यानी ऑथर ने इस स्टोरी के अंदर किस बात का एहसास किया है, एनालाइज किया, मतलब किस चीज़ के बारे में इन्होंने ये चैप्टर लिखा है बेसिकली। ये है हमारा क्वेश्चन टू और इसके जो ऑप्शंस हैं वो है रिच पीपल, यानी जो रईस लोग हैं, अमीर लोग हैं, उनके बारे में एनालाइज किया है। बी गार्बेज, कचरे के बारे में। C poor children and their exploitation, गरीब बच्चों और उनके शोषण के बारे में इन्होंने एनालाइज किया है, उनके बारे में जानकारी हासिल करना बेसिकली। या फिर डी हर वर्क्स, अपने ही कामों को लेकर उन्होंने एनालाइज किया अपने ही कामों को कि मैंने जो काम किए हैं वो कैसे काम किए हैं, सही है या नहीं है, सुधारने की अगर ज़रूरत है तो क्या ज़रूरत है, राइट। तो ये सब में से, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही आंसर है स्टूडेंट्स? अगर अच्छे से ये चैप्टर पढ़ा है ना और मेरे से अच्छे से समझा है तो आपको बिल्कुल भी आंसर को सिलेक्ट करने में दिक्कत नहीं होनी चाहिए और इसका सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी, यानी गरीब बच्चे किस तरीके से उनका शोषण हो रहा है, बचपन में ही उन पर घर परिवार की, दुनिया की, समाज की सब जिम्मेदारियां आ जाती हैं, वो अपनी विचारधारा बना सकें उसके पहले ही उनके जो सपने होते हैं वो बनने से पहले ही टूट जाते हैं। तो ये सब के बारे में एनालाइज किया है, ये सब के बारे में उन्होंने जानने की कोशिश की है अलग-अलग एक्सपीरियंसेस के थ्रू, एनकाउंटर्स के थ्रू इस चैप्टर के अंदर, राइट? क्लियर है? बढ़े हमारे थर्ड क्वेश्चन पे। What is the central theme of the story? बेटा ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, जितने टिक लगाऊं उतने कम है, इतना इम्पॉर्टेंट है ये सेंट्रल थीम। वैसे तो हमें हर चैप्टर, पोअम इनकी पता होनी ही चाहिए, चाहे कोई सा भी रैंडम चैप्टर उठा लीजिए, कोई सी भी पोएट्री या पोअम उठा लीजिए अपने सिलेबस में से, सेंट्रल थीम तो खैर हमें पता होनी ही होनी चाहिए, लेकिन इस चैप्टर की सेंट्रल थीम पता होना वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में भी ये क्वेश्चन आ जाता है, राइट? तो इसके ऑप्शंस देख लेते हैं। Pitiable poor children and their lost childhood, यानी बेचारे गरीब बच्चे जिनकी बहुत ही दयनीय स्थिति है और किस तरीके से उनका बचपन जो खो जाता है। नेक्स्ट ऑप्शन है गार्बेज, अगेन जो कचरे के बारे में है क्योंकि रैग पिकिंग के बारे में इसमें बात की गई है। सी साहिब और मुकेश के बारे में बात की गई तो उसके लिए है, या फिर स्प्रिंग सीजन या बसंत ऋतु इसके बारे में इसमें बात की गई है क्योंकि टाइटल ही है ना lost spring, वो बसंत जो खो गया है। तो यानी यहाँ पर किसके बारे में बात की हुई है स्टूडेंट्स, अभी अभी जो मैंने आपको समझाया, गरीब बेचारे बच्चे जिनको बचपन में ही जिनका एक तरीके से शोषण ही हो रहा है, जब उन्हें अपने सपने भी नहीं देखने दिए जा रहे हैं और ऐसे कामों के अंदर उन्हें लगा दिया गया है जो कि उनके लिए हानिकारक हो सकते हैं, राइट। तो देखिए pitiable poor children and their lost childhood, option A is the correct answer. Hopefully आपने भी इसी ऑप्शन पर ही आ, इसी ऑप्शन को सिलेक्ट किया होगा। अगर इन केस कोई भी दूसरा ऑप्शन सिलेक्ट किया है तो आपको क्लियर हो गया होगा कि क्यों यही सही आंसर है, because it is a theme. Spring season तो कोई थीम है ही नहीं, इसके अंदर जो बसंत के बारे में बात हुई है वो बेसिकली बचपन को लेकर वो बात हो रही है कि जो बचपन होता है वो बसंत ऋतु की तरह होता है, जो एकदम बसंत ऋतु में जिस तरीके से नए पौधे खिलते हैं, नई पत्तियां आती हैं, नई कलियां खिलती हैं, उसी तरह बचपन भी इसी तरीके का होता है जहाँ बच्चा जो है अभी अभी पनप रहा है, पूरी तरीके से पनपा ही नहीं, पनप रहा है। और अगर वो पनपने में, अब आप खुद सोचिए, अगर छोटा सा कच्चा पौधा जब होता है, अगर उसके ऊपर से बुलडोज़र निकाल दें तो क्या ही बच जाएगा उसके अंदर। बस ये जो जिम्मेदारियां होती हैं ना जीवन की, परिवार की, कास्ट सिस्टम, ये सब इसी तरीके से भार बन के वो कच्चे उम्र के ऊपर भार पड़ जाता है, तो उसका बचपन क्या ही बचेगा। बेसिकली उसको दर्शाने के लिए स्प्रिंग शब्द का इस्तेमाल किया गया है, राइट। करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। What forces the children to live life to live a life of exploitation, मतलब क्या मजबूरी है ऐसी जिसकी वजह से उन्हें इस ऐसा जीवन जीने पर मजबूर होना पड़ता है, क्यों उनको एक शोषण भरा एक जीवन जीना पड़ता है, इतनी खतरनाक स्थितियों में काम करना पड़ता है या रैग पिकिंग जैसा जो कचरा बीनने जैसा काम करना पड़ता है, ऐसा क्यों? ए ग्रीड, लालच, बी एक्सट्रीम पॉवर्टी, बहुत ज़्यादा गरीबी, सी पियर्स, पियर्स मतलब रिलेटिव का या जो भी परिवारजन है उनका एक भार होता है सर पे, या फिर पेरेंट्स, माता पिता उन्हें फोर्स करते हैं। और जो सही रीज़न है स्टूडेंट्स वो है एक्सट्रीम पॉवर्टी। एक्सट्रीम पॉवर्टी का मतलब है अत्यंत गरीबी कि दो समय का भरपेट, दो समय छोड़िए, एक समय का भी भरपेट खाने को है ही नहीं। और भूख ऐसी चीज़ होती है जो अच्छे अच्छे इंसान के स्ट्रेंथ को तोड़ देती है, अच्छे खासे इंसान को भी मजबूर कर देती है कि वो इस तरीके के काम करे जो शायद उसकी, उसे पता है कि शायद वो करेगा तो उसकी हेल्थ के लिए ठीक नहीं है, हो सकता है कि वो शायद मर ही जाए। जैसे इसके अंदर बैंगल मेकिंग का जो काम है, यानी चूड़ियाँ बनाने वाला जो काम है वो ख़तरनाक है और छोटे बच्चों से अगर करवाया जाए तो वो तो इलीगल है, गैर कानूनी है। तो सोचिए कितना गलत ही होगा उन बच्चों से करवाना, क्योंकि उनकी डेवलपमेंट पे बहुत भारी नुकसान उसका पड़ता है। फिर भी माँ बाप करवाते हैं, बच्चे खुद करते हैं क्योंकि मजबूरी है, क्योंकि इस हद तक गरीब हैं, इस हद तक गरीबी है। राइट स्टूडेंट्स, क्लियर है? आया समझ में? बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। According to the author what was garbage for the parents? मतलब ये जो गार्बेज है या कचरा है वो माँ बाप के लिए, वो कचरे की डेफिनेशन क्या है? जैसे अगर आपसे पूछूं कचरा क्या होता है तो आप यही कहोगे ना, बहुत ही अनहाइजीनिक, बदबूदार, बीमारियां फैलाने वाली, मर्ज फैलाने वाली एक चीज़ है, बीमारियां फैलाती है, इट्स बहुत ही ज़्यादा बदबू जहाँ से आती है, मक्खियाँ भिन भिनाती रहती है, यही सब दिमाग में आता है। लेकिन पेरेंट्स के लिए क्या है? मीन्स ऑफ एंटरटेनमेंट, मतलब इसी से उनका एंटरटेनमेंट हो पाता है, मीन्स ऑफ जॉय खुशी हो पाती है, इससे दुख मिल पाता है, या मीन्स ऑफ सर्वाइवल, इनका जीवन यापन इससे हो पाता है। जीवन यापन करने का एक तरीका है। तो आपके या मेरे लिए ये चाहे कुछ भी होगा, कचरा बदबूदार होगा, ख़राब होगा, अनहाइजीनिक होगा, लेकिन ये जो माता पिता लोग, जो ये बड़े, ये जो लोग हैं जो इतनी गरीबी में हैं, उनके लिए ये कचरे की वजह से ही उनकी दो वक्त की रोटी आ पा रही है। टूटी हुई छतों में ही सही, लेकिन कम से कम छत है उनके सर पर, वो रह पा रहे हैं, उनके पास एक जगह है जहाँ वो रह पा रहे हैं, राइट। तो ये बेसिकली यहाँ बताया गया है स्टूडेंट्स। आई होप ये आपको अच्छे से क्लियर है। यहाँ पर स्टूडेंट्स हमारा फर्स्ट सेट ऑफ फाइव पूरा होता है। कितने मार्क्स आपने अभी तक पाए हैं, यानी कितने क्वेश्चंस को आपने सही आंसर दिया है, ज़रूर से ज़रूर बताइए। ओके, बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट सेट ऑफ फाइव की तरफ और क्वेश्चन नंबर सिक्स है, according to the author what was garbage for the children. अब ये तो माँ बाप की परिभाषा हो गई कचरे को लेकर, बच्चों की क्या परिभाषा है? जो रैग पिकर्स हैं, जैसे साहिब आलम इस रैग पिकर है, वो उसके लिए क्या परिभाषा है इस कचरे की? Means of entertainment, means of time pass, means of playing, a wonder. तो बेसिकली एक वंडर, एक अजूबे की तरह है, एक जादू की तरह है उनके लिए। क्यों अ वंडर, वाई सो? इसलिए क्योंकि ये जो अजूबा है, कभी उसमें एक रुपए का सिक्का मिल जाता है, कभी दस रुपए का नोट मिल जाता है, कभी पुराने फटे जूते मिल जाते हैं। तो उनके लिए ये किसी उपहार से, गिफ्ट से कम नहीं है कि आज तो ये मिल गया इसमें। तो उनके लिए उस कचरे को टटोलना एक तरीके से रोज़ का एक, वो एक एक्साइटमेंट का विषय हो जाता है कि वहाँ जाएंगे और देखेंगे कि कहीं कुछ चीज़ें मिल जाएं। क्यों है ये एक्साइटमेंट, क्या कारण है? क्योंकि उसी चीज़ की वजह से कहीं ना कहीं उनकी एक अधूरी ख्वाहिश कुछ हद तक पूरी हो जाती है। नए जूते खरीद तो सकते नहीं है, क्षमता नहीं है, तो इसीलिए इन्होंने इन्हें एक टूटा फूटा जूता भी अगर मिलता है ना, जहाँ जो फटा हुआ भी है और उसमें छेद भी अगर है, तो उन्हें ऐसा लगता है कि उन्हें कुछ नया जूता पहनने को मिल गया, कुछ नया मिल गया, राइट। तो ये यहाँ पर इसका इसलिए ये अजूबा है इन बच्चों के लिए। तो देखिए हमारे और आपके लिए कुछ भी इसकी एक डेफिनेशन होगी कचरे की, लेकिन रैग पिकर्स के लिए उसमें भी माँ बाप के लिए अलग और बच्चों के लिए एकदम अलग परिभाषा है और उनका एकदम अलग नज़रिया है इस गार्बेज को देखने का। ऑलराइट स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हैं। Who was Sahib? साहिब था कौन? साहिब का पूरा नाम है साहिब आलम, राइट? वो था कौन? एक दुकान वाला था, दुकानदार, एक सर्वेंट यानी कहीं नौकरी कर रहा, नौकर था, रैग पिकर कचरा बीनने वाला, या ऑल ऑफ these, ये सारे ही काम करता था। तो बेसिकली वो एक रैग पिकर था स्टूडेंट्स, झोला लेके सुबह सुबह अपने फ्रेंड्स के साथ चला जाता था और कचरा बीनने का काम करता था। Next is what did Mukesh want to become? Mukesh जो है इस स्टोरी में, जो सेकंड स्टोरी है उसमें मुकेश जो किरदार है वो क्या बनना चाहता था? कार ड्राइवर बनना चाहता था, मोटर मैकेनिक बनना चाहता था, पायलट बनना चाहता था, या फिर आर्मी ऑफिसर बनना चाहता था? क्या ड्रीम था उसका? वो एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता था। बेसिकली उसका यही एक, क्योंकि उसने फ़िरोज़ा जहाँ पे वो रह रहा है वहाँ पर उसने यही देखा था गाड़ियाँ आती जाती हैं, तो उसकी जो अपने परिवार का जो काम है वो उससे अलग हटकर बस वो एक यही चीज़ सोच सका, वहीं तक उसकी समझ जा जा सकी कि हाँ गाड़ियाँ हैं तो मैं गाड़ियों को ठीक करने का मैकेनिक वाला काम कर सकता हूँ। I hope आपने ऑप्शन बी को ही सेलेक्ट किया होगा। अब बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नाइन्थ की ओर। Is Sahib happy working at the tea stall? अब वहाँ उसको एक काम मिल गया था साहिब आलम को, पहले तो कचरा बीनने का काम करता था लेकिन अब उसको चाय की दुकान पर काम करने का आ, उसको नौकरी वहाँ मिल गई थी। तो क्या वो खुश था? यस, हाँ वो खुश था। यस ही अर्न्स मनी, हाँ वो खुश था क्योंकि वो पैसे कमा रहा था। नो अर्निंग, बिल कुछ नहीं कमा रहा था वो, या तो खुश नहीं था मतलब। No earning but not freedom, खुश नहीं था, कमा तो रहा था लेकिन आज़ादी नहीं थी। और करेक्ट ऑप्शन भी यही है स्टूडेंट्स कि कमा तो रहा था लेकिन आज़ादी नहीं थी, वैसी आज़ादी जो उसको तब थी जब कचरा बीनता था। वो जो वंडर हुआ करता था ना कि आज शायद एक सिक्का मिल जाए, ये वैसा कुछ वंडर नहीं रहा, वैसा कुछ कुछ भी नहीं रहा उसकी लाइफ में। और उसकी लाइफ पर हंड्रेड परसेंट हुकूमत अब किसी और की होने लग गई। पहले कुछ हद तक तो उसका इख्तियार था अपने जीवन पर, अब तो कुछ भी नहीं बचा, क्योंकि जहाँ वो काम कर रहा है तो अब तो उसे मालिक के हिसाब से ही काम करना पड़ेगा, वरना तनख्वाह में से पैसे कटेंगे, राइट। चलिए स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। What is the meaning of Sahib Alam? It is again quite an interesting and important question कि साहिब आलम का मतलब क्या होता है। ओनर, रिच मैन, पुअर मैन या लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स। तो बेसिकली ब्रह्मांड का देवता, इसका मतलब होता है ब्रह्मांड का देवता, भगव-, अ, ब्रह्मांड का भगवान, साहिब आलम का मतलब यही होता है, राइट। आई होप आपने इसी ऑप्शन को सेलेक्ट किया होगा। स्टूडेंट्स, यहाँ हमारा सेकंड सेट ऑफ 5 भी ख़त्म होता है और मुझे ज़रूर बताइए कि 10 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चंस का आंसर सही दिया है आपने, ठीक है, या कहीं कोई डाउट तो नहीं रह गया। अगर इन केस रह गया है, किसी भी कारण से रह गया है, कई बार जल्दीबाजी में गलत आंसर लिख देते हैं, कई स्टूडेंट्स की टाइपिंग मिस्टेक्स भी हो ही जाती है, तो किसी भी वजह से आपने गलत आंसर इन केस दे दिया है तो ज़रूर से ज़रूर उसका डाउट अगर रह तो वो आपको समझ में आ गया होगा, और कोई डाउट अगर रह गया है तो आई थिंक वो डाउट भी दूर हो गया होगा। और फिर भी अगर है डाउट तो आप मुझसे कमेंट करके पूछिए, और लगे हाथों वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए। और अब बढ़ गए हैं हम हमारे थर्ड सेट ऑफ 5 की तरफ, और ये लास्ट सेट ऑफ 5 भी है इस वीडियो का। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11 क्या है। Where was Mukesh fam-, uh, family business, यानी मुकेश का जो परिवार का प्रोफेशन, फैमिली बिजनेस जो था या फैमिली प्रोफेशन जो था, जो पीढ़ी दर पीढ़ी चलते जाए थे, वो कहाँ था? फिरोजाबाद में था, सीमापुरी में था, ढाका में था या दिल्ली में था? तो बेटा उस काम क्या करते थे ये? बैंगल मेकिंग का। और बैंगल मेकिंग का जो सबसे बड़ा उद्योग कहाँ पर है भारत में? फिरोजाबाद में। और फिरोजाबाद में ही इनका प्रोफेशन, फैमिली सब सेटल था, राइट? क्लियर है? So Firozabad is the correct answer. Question, why is the author calling garbage as gold in the story? यानी इस स्टोरी के अंदर जो, अ, कचरा है उसको नरेटर ने गोल्ड कहकर या सोना कहकर क्यों बु-, अ, बुलाया है? वेल, क्योंकि उसके अंदर ज्वेल्स हैं, ज्वेल मतलब, उम, ज्वेलरी या गहने जो होते हैं, तो गहने मिल जाते हैं इसलिए बुलाया गया है, या जेम्स मिल जाते हैं उसमें। जेम्स का मतलब ये होता है जो नग होते हैं या जो अनमोल पत्थर जो होते हैं वो मिल जाते हैं उसमें इसलिए, या because of gold in it, क्योंकि एक्चुअल में उसमें सोना मिल जाता है इसलिए, या फिर because of, because of it is valuable for the rag pickers, क्योंकि रैग पिकर्स के लिए ये वैल्यूएबल होता है। बिल्कुल D is the correct answer. Why so? उनके लिए वैल्यूएबल क्यों होता है? क्योंकि अगर कोई फटी पुरानी चीज़ भी मिल जाए, यहाँ पर स्टूडेंट्स ये देखिए जो गोल्ड है, it's, it's not about anything which has a value in money, मतलब पैसे के तौर पे अगर वो वैल्यूएबल है वो बात नहीं हो रही है यहाँ पर। उनके लिए एक खुशी कितनी होती है उनको उस वो मिलकर कि भाई भले पुराना जूता मिल जाए, कोई प-, अ, फटा पुराना पर्स मिल जाए, बैग मिल जाए, खे-, अ, तो वही उसके लिए बहुत ज़्यादा खुशी वाली बात हो जाती है। तो उनके लिए वो एक जो कीमत रखती है वो प्राइसलेस होती है, उसकी कोई कीमत नहीं, अ, अंदाज़ा लगा सकता। तो इसलिए जो है ये बहुत ही ज़्यादा इनके लिए इम्पॉर्टेंट होती है, मायने रखती है, इसलिए उसे गोल्ड से कंपेयर किया गया है कहीं ना कहीं। राइट स्टूडेंट्स, क्लियर है? आगे बढ़ें।
Next is what do the boys appear like to the author in the story. यानी यहाँ पर है कि ऑथर के लिए, यानी जो नरेटर हैं उनके अनुसार जो ये जो बॉयज़ हैं दोनों ही, मुकेश एंड साहिब आलम, वो किस तरीके के, वो कैसे अपीयर होते हैं उनके सामने, कैसे हैं वो? Morning crows, evening crows, morning birds and evening birds. So यहाँ पे बॉयज़, ये मुकेश और उसके बारे में बात नहीं हो रही है, साहिब आलम और मुकेश के बारे में नहीं, ये साहिब आलम एंड गैंग के बारे में बात हो रही है। वो कैसे लगते हैं? तो वो बेसिकली मॉर्निंग क्रोज की तरह लगते हैं कि सुबह जो क्रोज आते हैं या इवनिंग क्रोज के, क्रोज मतलब कौवे, या शाम में जो क्रोज आते हैं, या मॉर्निंग बर्ड्स की तरह, इवनिंग बर्ड्स की तरह, तो ये मॉर्निंग बर्ड्स की तरह लगते हैं कि ये जो साहिब आलम है वो सुबह सुबह जब अपने आ, बाकी लड़कों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ जब आया करता था तो एकदम ऐसे जैसे सुबह में जो आ, जितनी भी चिड़ियाएँ हैं चहचहाती हुई वो जब आती थी तो वो बिल्कुल एकदम फ्रेशनेस से भर देती है माहौल, राइट। सुबह सुबह की जो एक माहौल होता है स्टूडेंट्स, बहुत ही शांति भरा माहौल होता है और उसके अंदर जब चिड़ियाएँ चहचहाती हैं तो बिल्कुल भी डिस्टर्बिंग नहीं होता कि बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब हो रहे हैं या परेशान हो रहे हैं, नहीं, नॉइज़ी नहीं होता, वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और प्यारा होता है, म्यूज़िक की तरह होता है, राइट। उसी तरीके से ये सारे बच्चे खिलखिलाते हुए एकदम दौड़ते भागते हुए आते थे एकदम एनर्जी के साथ। चिड़ियाएँ भी कितनी एनर्जेटिक होती हैं सुबह एकदम, तो उसी एनर्जी के साथ आते हैं एकदम। तो बिल्कुल किससे कंपेयर किया गया है? इन मॉर्निंग बर्ड्स के साथ कंपेयर किया गया है, right students. Question number 14 है, name the birth place of the author. यानी ऑथर जो हैं, हम अनीस जंग जो हैं, उनका जन्म कहाँ हुआ? ऑप्शंस हैं यूएसए में, United States of America, California में हुआ था, कोच में हुआ था या रुड़केला में हुआ था। तो स्टूडेंट्स जो सही ऑप्शन है, जो मैंने आपको अबाउट द ऑथर जब बता रही थी तो उसमें भी आपको बताया था, जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी रुड़केला। और ये भी मैंने आपको बताया था that it is important about the author वाला जो भी पैराग्राफ है, जो भी मैंने आपको सिखाया था, वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि अनीस जंग के बारे में भी क्वेश्चंस आ जाते हैं, राइट। यहाँ तक क्लियर है। अब स्टूडेंट्स हम बढ़ रहे हैं हमारे थर्ड सेट ऑफ फाइव, फाइव के लास्ट क्वेश्चन पर, जो कि इस वीडियो का भी लास्ट क्वेश्चन होने वाला है। इस क्वेश्चन को आंसर करने के बाद आप बताएंगे आउट ऑफ 15 क्वेश्चंस कितने क्वेश्चंस का आंसर आपने सही दिया है, एंड बी ऑनेस्ट, राइट। चलिए लास्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। What does the title Lost Spring symbolize? One of the most important questions from this chapter, right? क्या मतलब है lost spring का?
A lost blooming childhood मतलब खोया हुआ एकदम ब्लूम करता हुआ बचपन, ब्लूम करता हुआ मतलब अभी खिलता हुआ, अभी पनपता हुआ बचपन। बी ऑटम सीजन को दर्शाता है, लॉस्ट मनी खोए हुए पैसों को दर्शाता है, लॉस्ट एज मतलब वो उम्र जो खो गई है उसे दर्शाता है। स्टूडेंट्स बहुत अच्छे से आपको मैंने कई बार मल्टीपल टाइम समझाया है कि जो सही आंसर है इसका वो है option A lost blooming childhood, यानी बचपन जो खो जाता है और एकदम पनपता हुआ एकदम यंग बचपन जो होता है वो जब खो जाता है उसी के बारे में इस चैप्टर में बताया भी गया है। चैप्टर की थीम भी है, ये सेंट्रल थीम है और टाइटल भी यही है चैप्टर का। और जो एक्चुअल में जो बुक है जहाँ से ये चैप्टर का एक्सर्प्ट या हिस्सा अंश लिया गया है उसका टाइटल भी lost spring ही है, the stolen stories of childhood, the stories of stolen childhood, sorry आगे पीछे कर दिया, the stories of stolen childhood, right. I hope students आपने ऑप्शन ए को ही सेलेक्ट किया होगा। अब आप मुझे कमेंट करके जल्दी से बता दीजिए कि आउट ऑफ 15 क्वेश्चंस आपने कितने क्वेश्चंस को सही से आंसर किया है। और इसी के साथ ये वीडियो हमारी यहाँ एंड होती है। अगर किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट है तो वो भी आप मुझसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से ज़रूर पूछें। वीडियो कैसी लगी वो भी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। और आखिर में इस वीडियो को लाइक ज़रूर से ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और Magnet Brains Hindi को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर भी और इसी वक्त करें, क्योंकि यहाँ पर आपको मिल रही है सभी के सभी टॉप कोर्सेज एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। क्लास सिक्स से क्लास ट्वेल्व तक के स्टूडेंट्स के लिए सभी कोर्सेज अवेलेबल हैं, आपको कुछ भी पे नहीं करना होता है स्टूडेंट्स, तो एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट ये सब अवेलेबल है। तो इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा ज़रूर उठाइए। इसके अलावा ई बुक्स और ई नोट्स भी अवेलेबल हैं स्टूडेंट्स। ई नोट्स जो है ऑर्गेनाइज फॉर्मेट में है, प्रैक्टिस सेट्स के साथ मौजूद है। इन्हें पाने के लिए लिंक्स दिए गए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। जैसे ही उन लिंक्स पर आप क्लिक करेंगे तो आपको ई बुक्स और ई नोट्स से जुड़ी हुई जितनी भी जानकारी है सारी की सारी मिल जाएगी। इसके बाद अगर आपको चैनल से जुड़ी हुई लेटेस्ट अपडेट्स चाहिए तो आप हमें फॉलो करें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक और ट्विटर पे। आपको चैनल से जुड़ी हुई सारी लेटेस्ट अपडेट्स, सारी जानकारियाँ आसानी से मिल जाएंगी। आखिर में फिर से याद दिला दूं, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, डाउट होने पर कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए और आउट ऑफ 15 क्वेश्चन कितने आंसर्स सही हैं वो भी मुझे ज़रूर से ज़रूर बताएं। और आखिर में सबसे ज़रूरी बात, अपना ध्यान बिल्कुल ज़रूर से ज़रूर रखिए स्टूडेंट्स। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care and bye bye.